एक गाउं में एक चुडैल का साया था, वो चुडैल रूप बदलने में माहिर थी, वो अक्सर रूप बदल कर लोगों का शिकार करती थी, धीरे धीरे चुडैल से परिशान होकर लोगों ने रात में घर से लिकलना ही बंद कर दिया, और एक तांत्रिक को बुलाकर गाउं के चारों तरफ एक सुरक्षा घीरा बनवा दिया, जिससे कि चुडैल गाउं के अंदर ना आ पाए, एक रात चुडैल शिकार की तलाश में बैठी होती है, अरे ये क्या हो रहा है, अब तो गाउं वालों ने घर से निकलना ही बंद कर अगर ऐसे ही रहा तो मैं तो भूखी मर चाऊंगी, मजे कुछ तो करना होगा, ऐसा सोच कर चुडैल गाउं के अंदर जाने की कोशिश करती है, लेकिन जैसे ही वो सुरक्षा घीरे के पास पहुँचती है, उसे जोर का जटका लगता है, और वो दूर जाकर गिरती है, अर अब मैं अंदर नहीं जा पाऊंगी, अब मेरा क्या होगा, लगता है मुझे भूखाई रहना पड़ेगा, ऐसा कहकर चुडैल वहां से जाने लगती है, लेकिन तभी वहां एक मुबाइल बजने लगता है, चुडैल हैरान होकर मुबाइल के पास जाती है, अरे ये क्या ब आवाजे आने लगती है, चुडैल आवाजे सुनकर सोचती है, लगता है दूसरी तरफ से कोई आदमी बात करना चाहरा है, क्यों ना इस आदमी से बात की जाए, ऐसा कहकर चुडैल उस आदमी से बात करने लग जाती है, और उसे गाउं के बाहर बुला लेती है, वह हरिया होता है वो भी चुडैल के बुलाने पर गाउं के बाहर आ जाता है मज़ा आ गया इतनी रात में लड़की का फोन आया और उसने मिलने के लिए भी बुला लिया आज तो मज़ेदार इलू इलू करूँगा बस आज आए एक बार तब ही चुडैल उस आदमी के सामने आ जाती है और बूलती है मैंने ही बुलाया है तुम्हे चलो इलू इलू करते है चुडैल को देखकर हरिया डर जाता है और वहाँ से भागने लगता है लेकिन चुडैल उसे पकर लेती है और मार डालती है और बहुत खुश होती है बहुत ही सही चीज है ये मुबाइल तो एक फोन करो और बस आदमी खुदी चला आता है मरने के लिए फिर उसके बाद चुडैल लड़की बन कर रोज कोई भी नमबर डायल कर दीती और आदमियों को अपनी बातों में फसा कर अपने पास बुला लेती और मार डालती कई दिनों तक ये सिलसिला चलता रहता है और गाउवाले इस नई मुसीबत से परिशान हो जाते हैं एक शाम राहुल नाम का एक लड़का अपने दोस्त मोहन के साथ बैठा बातें कर रहा होता है तभी उसके मुबाइल फोन पर एक कॉल आती है अरे इतनी शाम को किसका फोन है कौन फोन कर रहा है मुझे राहुल तुम तो ऐसे घबरा रहे हो जैसे तुम्हारे पिता जी का फोन आया है अरे फोन उठाओ और बात करो राहुल फोन उठाता है और बाते करने लगता है दूसरी तरफ से लड़की की आवाज सुनकर खोश हो जाता है और मोहन को बोलता है राहुल की बात सुनकर मोहन सोच में पढ़ जाता है और बोलता है राहुल तुम ऐसे कहा भागते जा रहे हो वैसे लड़की तुम्हें क्यों बुला रही है मुझे तो दाल में कुछ काला लग रहा है मेरी बात मानो तुम मत जाओ मोहन की बात सुनकर रोहन हसने लगता है और बोलता है तू भी न मोहन अब ए तेरा भाई इतना स्मार्ट है सभी लड़कियां देखते ही गिर जाती है अरे भाई मुझे नहीं बुलाएंगी तो क्या तुझे बुलाएंगी अब भाई तू चिल कर अभी तो मैं चला लड़की से मिलने फिर मोहन की बात ना मानकर रोहन वहां से सीधा लड़की से मिलने चला जाता है और लड़की का इंतजार करने लगता है काफी देर हो जाती है और वहां कोई लड़की नहीं आती है लगता है किसी ने मुझे बेफकूफ मनाया है यहां कोई लड़की नहीं है वापस घर जाता हूँ लगता है इस लड़की नहीं मुझे फोन करके बुलाया है इसके पास जाता हूँ और पूछता हूँ रोहन लड़की के पास जाता है और उसे आवाज देता है पीछे से तो आप बहुत ही खुबसूरत लग रही है लगता है आप ने ही मुझे फोन करके बुलाया था अब आप मुझ छुपा कर खड़ी हो कम से कम अपना खुबसूरत चहरा तो दिखाओ आप तो बहुत ही मजा किया हो लो देख लो मेरा खुबसूरत चहरा जैसे ही लड़की पलटती है रोहन की सिट्टि-पिटिक गुल हो जाते है उस लड़की का चहरा एक चुडैल में बदल जाता है चुडैल ये तो चुडैल है मम्मी बचाओ मुझे बचाओ लेकिन चुडैल रोहन को पकड़ लेती है और बोलती है कहा जा रहा है मेरे मन चले इधर तो आउ जेरा ऐसा कहकर चुडैल रोहन को मार डालती है अगले दिन रोहन की लाश गाओं के बाहर मिलती है मोहन रोहन की लाश देख कर रोने लगता है और बोलता है बोला था इस मन चले को की बत जा मोहन की बात सुनकर वहाँ खड़े गाओं वाले मोहन से सारी बात पूछने लगते है और मोहन भी उन्हें रात में हुई सारी बात बता देता है जिसे सुनकर गाओं वाले बहुत डर जाते है भीमा की बात सुनकर पास में खड़ा राजू भी बोलता है जहीं कह रहे हो भीमा भाईया कौनों तरह से इस चुड़ेल को गाओं से बाहर किये थे अब ना जाने कहां से ये मोबाईल वाली चुड़ेल आ गई अब का करें किसी के बुलाने पर नहीं जाएंगे हम तो फिर गाओं वाले वहां से चले जाते हैं और डर के मारे रात में किसी का फोन नहीं उठाते एक रात भीमा का फोन बचता है भीमा फोन उठाने जाता है तभी उसकी पतनी दुलारी वहां आ जाती है और गुस्से में भीमा को बोलती है कहा जा रहे हो फोन उठाने इसी जाडू से इतना पीटूंगी ना कि अकल ठिकाने आ जाएगी बड़ा चले है फोन उठाने अगर चुडैल का फोन हुआ तो चलो चुपचा बैट जो अरे भागवान तू भी ना जरा सा कुछ होवत नहीं है गोवर्धन परबात उठा लेती है अरे सिर्फ देखी तो रहा हूँ किसका फोन है हाँ हाँ जानती हूँ तुम बड़े डंबानी के रिष्टेदार हो ना जो तुमें फोन आएंगे चुप करके बैठो इस तरह कई दिन बीच जाते हैं और गाउवाले चुडैल के डर के मारे सिर्फ दिन में ही एक दूसरे से बाते करते और रात में किसी का फोन नहीं सुनते एक दिन गाउवाले बैठे बाते कर रहे होते हैं तुम्हें रात में भोची ने भी मारा है राजू की बात सुनकर वहां खड़े सारे गाउवाले हसने लग जाते हैं तभी वहां राजू की पत्नी रज्चो आ जाती है बहुत मजाग उड़ाने आ रहा है तुम्हें भीमा भीया का ये नहीं कि चुडैल से कैसे निपटना है तुम सही कह रही हो हमेज चुडैल से तो निपटना ही होगा अगर आप लोग सुनो तो मेरे पास एक योजना है फिर भीमा अपनी योजना रज्जो और गाव वालों को बताता है उसी रात भीमा के मुबाइल पर चुडैल का फोन आता है और चुडैल भीमा को मिलने के लिए बुलाती है लेकिन भीमा के बदले रज्जो और दुलारी चुडैल से मिलने के लिए गाव के बाहर जाती है उस तब तुम्हारी खैर नहीं, तुम दोनों मारोगी मुझे, आज तुम दोनों को ही मारती हूँ, लेकिन तभी सारे गामवाले वहां आ जाते हैं और चुडैल को घेर लेते हैं, गामवालों को देखकर चुडैल बोलती है, लगता है अज सारे गामवाले ही मरना चाहते हैं, को तबी रज्जो और दुलारी के ओपर वावित्र गंगा जल डाल देते हैं, चुड़ेल जलने लगती है और थोड़ी देर में जल कर भस मो जाती है